नमस्कार, kaithal khabar से मैं विक्रम यादव। एडमिशन से संबंधित आपको महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देंगे और आज हम पहुंचे हैं कैथल के सिल्वर ऑक इंटरनेशनल स्कूल में। तो जो प्रिंसिपल हैं हमारे साथ डॉक्टर ए के सिंह मौजूद हैं, तो उनसे जानेंगे कि सिल्वर ओक स्कूल में एडमिशन से संबंधित क्या कुछ जो फ- सुविधाएं हैं वो मिल रही हैं और न्यू एडमिशन से संबंधित क्या कुछ पॉलिसी इन्होंने बनाई है। तो पूरी जानकारी के लिए बातचीत कर लेते हैं प्रिंसिपल डॉक्टर ए के सिंह से। जी सर, स्वागत है सर सबसे पहले।
नमस्कार।
अ, सर, सिल्वर ओक स्कूल की हम आज हम पहुंचे हैं एडमिशन से संबंधित, तो क्या कुछ अपनी तरफ से कहना चाहेंगे?
अ, आपके सभी दर्शकों को नमस्कार। अ, मैंने अभी यहाँ पहली अप्रैल से ज्वाइन किया है 2023 में। और रही बात दाखिले की, तो दाखिले तो चल ही रहे थे, <clears throat> लेकिन अभी थोड़ा सा एक असमंजस की स्थिति पैदा हो गई थी पेरेंट्स के लिए, खासकर क्लास वन के दाखिले को लेके, जिसमें कि सीबीएसई की तरफ से दिशा निर्देश आए थे कि छः साल से कम के बच्चे क्लास वन में नहीं जाएंगे। लेकिन Haryana सरकार ने उसको थोड़ा सा पेरेंट्स को राहत देते हुए ये, ये किया कि जो बच्चे हैं साढ़े पाँच साल के, जो पुराना सिस्टम चल रहा था, तो उसी के तहत उनको क्लास वन में दाखिला दिया जाए। तो स्कूल ने ऐसे जो बच्चे थे जो इसकी जद में आ रहे थे, जिनको जो इफ़ेक्ट हो रहे थे, उनको सबको क्लास वन में प्रमोट किया है, जो Haryana गवर्नमेंट के जनवरी 2023 की एक चिट्ठी थी, तो उसका पता चला, तो उसके हिसाब से वो किया गया है। तो पेरेंट्स को, क्योंकि देखिए एडमिशन जो भी हो रहे हैं किसी भी स्कूल में, वो basically I mean they are meant to give every facility to the parents. तो अब इसको लेके कन्फ्यूजन था, there is no denying the fact. तो luckily that has been sorted out, वो चीज़ समाप्त हो गई है, अब वो असमंजस की स्थिति ख़त्म है। वो
अ, सर, सिल्वर ओक स्कूल का नाम है कैथल में, तो अगर मैं फैसिलिटी की बात करूं, क्या कुछ फैसिलिटी यहाँ प्रोवाइड करवाएंगे?
देखिए, सिल्वर ओक स्कूल जो है, अगर आप यहाँ का कैंपस देखें तो पाँच एकड़ में पूरा कैंपस है। हर क्लासरूम जो है एक स्मार्टबोर्ड से इक्विप्ड है, जैसा जो कि आज की एक रिक्वायरमेंट भी है। और हमारे पास ग्राउंड्स बहुत अच्छे हैं, खेल कूद की उत्तम फैसिलिटी है। यहाँ के बच्चे पहले भी नाम रोशन करते रहे हैं विद्यालय का और अपने ज़िले का। अभी देखिए स्कूल शुरू है, हफ्ता भर हुआ है और हमारे इवनिंग गेम्स का प्रोग्राम शुरू हो गया है। उसके लिए कोचेज़ हैं, तो शुरू अभी पंद्रह तारीख से स्विमिंग शुरू हो जाएगी। हमारे पास एक क्वालिफाइड कोच हैं इस समय, एक्सआर, उनको रखा गया है। और नया स्टाफ आया है जो सीनियर क्लासेस में बच्चों को इस तरीके से पढ़ाई करना करवाने के लिए तत्पर है कि, कि कैसे उनको बोर्ड के साथ साथ कंपटीशन की तरफ भी एक मार्गदर्शन करें कि कंपटीशन में किस किस्म के सवाल आते हैं, कैसे करें, तो उनकी तैयारी मतलब स्कूल से ही एक तरीके से शुरू हो जाए, जिसके लिए माता पिता को दर दर जाना पड़ता है। तो वो हम लोगों का एक बड़ा स्ट्रॉन्ग इनिशिएटिव है कि उसको जो है बच्चों को स्कूल से ही हम गाइडेंस देना शुरू करें कि जो आप पढ़ रहे हैं बोर्ड में ऐसे आएगा, लेकिन इसका स्तर जो है कंपटीशन के लिए क्या होगा और किस किस्म के सवाल होंगे, वो उस तरीके का हम लोगों का पूरा प्रयास है। And I am very sure that we will be successful in our objective.
तो सर, न्यू एजुकेशन पॉलिसी की अगर मैं बात करूं, न्यू एजुकेशन पॉलिसी की क्या कुछ मतलब ध्यान रखें और किस तरह से न्यू एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई है?
देखिए साहब, न्यू एजुकेशन पॉलिसी भारत सरकार का मैं तो कहूँगा एक सराहनीय कदम है, क्योंकि बहुत सारे प्रयास हुए हैं एजुकेशन में चेंजेस लाने के, लेकिन ज़्यादा कुछ अपने अपने समय पे थोड़ा थोड़ा सब लोग करते रहे हैं। अब ये एक बड़े तरीके से उसको ओवरहॉल करने का प्रयास है। आप ऐसे समझिए कि जब मैं स्कूल में था, जब मैं पढ़ता था, तो हमने अपने टीचर से एक चीज़ सुनी थी कि थ्री R's are important, reading, writing और अरिथमेटिक। तो अब ये जो एनईपी है जो फोकस कर रहा है स्किल डेवलपमेंट पे फोकस कर रहा है एक। दूसरा कह रहा है कि न्यूमरेसी इसके ऊपर महारत बच्चों को होनी चाहिए और रीडिंग वगैरह के ऊपर, वो लिखने के ऊपर, इसके ऊपर बहुत स्ट्रेस है। कहीं ना कहीं शायद पिछले कुछ वर्षों में या कई वर्षों में, कुछ नहीं कई वर्षों में थोड़ा सा बच्चों का लेखन की तरफ कुछ रुझान कम हुआ है। कंप्यूटर की वजह से लोगों को कंप्यूटर वो टाइप करने में शायद ज़्यादा सहूलियत है, लिखने में उतना उनको मन थोड़ा सा भागता है <laughs> उससे। तो कहीं ना कहीं उसको है, क्योंकि देखिए एक पुरानी मसल है कि writing make it a perfect man, कि जितना आप राइटिंग से प्रैक्टिस करेंगे उतनी चीज़ आपकी पुख्ता होगी। जब आप कुछ लिखते हैं, किताब से देख के भी लिखते हैं, तो कुछ चीज़ आपके मस्तिष्क में रह जाती है और फिर जब आप उसको याद करने बैठते हैं, पढ़ने बैठते हैं, तो सब आता है हाँ ये तो मैंने किया था। So that much you know learning is that much faster. तो कहीं ना कहीं इन चीज़ों का है, बच्चों की स्किल्स का डेवलपमेंट है। और सबसे बड़ी चीज़ जो एनईपी देख रहा है कि इसका एक तो ये कि शायद टेंथ का बोर्ड एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि जो वो five plus three plus three plus four जो उनका जो है स्टेज, तो नाइन टू ट्वेल्थ का इंटीग्रेटेड जो है, तो उसमें बारहवें के बाद बोर्ड एग्ज़ाम होगा। जैसा कि अभी उन्होंने ये प्लान किया है, अब ये ऑपरेशनल होते होते थोड़ा वक्त लगेगा। तो उसमें जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि बच्चों को बोर्ड एग्जामिनेशन का जो एक घबराहट होती है, उसके नाम से जो टेंशन होती है, उसको कैसे दूर किया जाए। तो उसके लिए वो बात कर रहे हैं, जो अभी पूरा मतलब प्लान है, उसके लिए बात हो रही है कि मॉड्यूलर बोर्ड एग्जामिनेशन रखे जाएं कि हर छः छः महीने पे थोड़े थोड़े पेपर होते रहें बच्चों के नाइन्थ ऑनवर्ड्स। तो एक तरीके से बच्चे के आठ सेमेस्टर हो गए चार साल में, आठ सेमेस्टर हो गए तो आठ इम्तहान हो गए। तो कह रहे छोटे छोटे बोर्ड एग्जाम्स कराते चलेंगे, तो जब बच्चे उसका आदी हो जाएगा कि हाँ ये बोर्ड एग्जाम है, तो जब अल्टीमेटली फाइनल वाला देगा तो वो टेंशन नहीं रहेगी और you know it will be just like any other examination for him और हर। तो ये तो एक अच्छी चीज़ है, क्योंकि देखिए बोर्ड को लेके अगर आप सीबीएसई की वेबसाइट देखें, जब भी बोर्ड एग्ज़ाम शुरू होते हैं उसके एक डेढ़ महीने पहले से उनकी हेल्पलाइन शुरू हो जाती है कि साहब जिनको बच्चों को स्ट्रेस है वो हमारे एक्सपर्ट से बात करें, हमारे एक्सपर्ट से बात करें, उनको गाइड करेंगे, आप टेंशन मत लीजिए, आराम से पढ़िए। प्रधानमंत्री की देखिए परीक्षा पे चर्चा होती, वो भी ये कह रहे हैं कि बच्चे किसी प्रकार का तनाव न लें। उन्होंने तो बल्कि एक पुस्तक भी लिखी है एग्जाम वॉरियर्स, इसको लेके। तो ये देखिए सारी चीज़ें हैं, कहीं ना कहीं एक सेंसिटिविटी तो है ही है बोर्ड की और एजुकेशन मिनिस्ट्री की इसकी तरफ की, बच्चों के ऊपर कुछ तो दबाव कुछ तो प्रेशर रहता ही है। इसके अलावा जो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर मैं साइंस का स्टूडेंट हूँ तो मैं सिर्फ साइंस पढ़ूँगा, मैं दूसरी चीज़ नहीं देखूँगा। अगर मैं सिर्फ कॉमर्स का स्टूडेंट हूँ तो मैं दूसरी चीज़ नहीं देखूँगा। इसके तहत क्या होगा कि आपके मेन सब्जेक्ट्स तो चलते रहेंगे, लेकिन साथ में छोटे छोटे सब्जेक्ट्स आपको और पढ़ने पड़ेंगे। जैसे कॉलेजेस में प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ वगैरह हैं और कई कॉलेजेस में ये चल रहा है पिछले कुछ वर्षों से कि कुछ माइनर सब्जेक्ट्स करके देते हैं, तो हर सेमेस्टर में आपको दो तीन दो तीन नए नए सब्जेक्ट्स, तो थोड़ा सा आपका एक्सपोजर बढ़ता है उनकी तरफ। तो ये भी कर रहे हैं। तो ये नहीं है कि अब ये आर्ट्स है वो साइंस है, आर्ट्स वाले को भी थोड़ी साइंस पढ़नी पड़ेगी और साइंस वाले को भी थोड़ी आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट पढ़ने पड़ेंगे। तो आपको एक वो ऑल ओवर एक्सपोजर देंगे अल्टीमेटली। उसके बाद जिसमें आपका आपकी चाहत है आप उस दिशा में जाएं। तो ये है, तो उस लिहाज से तो अच्छा है। अब ये तो देखिए सारा अभी ऑन पेपर है, बल्कि अभी दो तीन दिन पहले ही सीबीएसई का एक सर्कुलर आया है कि वो national curriculum framework for secondary education, उसके लिए कि लोगों से उन्होंने ओपिनियंस मांगे थे, आइडियाज़ मांगे थे और कई लोगों ने दिए हैं, तो उस पर काम चल रहा है, वो बहुत जल्दी वो भी आने वाला। जैसे अभी फॉर ये फाउंडेशन स्टेज का आया है एन सी एफ एफ एस, अब सेकेंडरी एजुकेशन वाला भी आने वाला है, जल्दी ही आ जाएगा मेरे ख्याल से। तो उससे बहुत सी चीज़ें जो हैं, थोड़े बहुत अगर हम लोगों के मन में भी कोई भ्रम है वो भी दूर हो जाएंगे सारे। तो ये है,
जी सर, जो ये पॉलिसी है ये कौन सी क्लास से लागू होती है?
ये तो नीचे से नर्सरी से लागू होगी, क्योंकि देखिए नर्सरी से क्लास टू पाँच साल का पहला ये ये फाउंडेशन स्टेज है। उसके बाद वो प्रिपरेटरी है थ्री टू फाइव, फिर प्रिपरेटरी एलिमेंट्री, या फिर उसके बाद सिक्स टू एट में मिडिल है और नाइन टू ट्वेल्थ का इंटीग्रेटेड फोर ईयर का है। तो पाँच तीन तीन चार ये है।
सर, अगर मैं ऑल ओवर डेवलपमेंट की बात करूं तो ऑल ओवर डेवलपमेंट को लेकर आपके स्कूल में किस तरह से बच्चों को तैयार किया जाता है?
बच्चों के लिए एक्टिविटीज़ हैं, अगर आप देखें पीछे आप स्कूल का एक चक्कर लगाएंगे तो आप खुद ही देखेंगे कि नाना प्रकार के एपरेटस हैं छोटे बच्चों के लिए एक्टिविटीज़ के। क्लासेस में भी जो है अगर हम स्मार्टबोर्ड के थ्रू पढ़ा रहे हैं तो कुछ ना कुछ एक्टिविटी हम थोड़ी बहुत कराएंगे, तो उससे क्या है कि लर्निंग बाय डूइंग वाली बात है कि अगर आपने कुछ किया तो शायद उस चीज़ की आपको बेहतर समझ होगी। तो ये इस तरीके से चलेगा सारा। और ये तो जैसा मैंने कहा स्किल डेवलपमेंट पे फोकस है सारा एनईपी में। अभी ये <clears throat> देखिए ये लेटेस्ट कल ही आया है ये, अब ये कह रहा है कि skill modules for students of six to eight which are align to skill subjects जो सेकेंडरी स्टेज पे दिए जाएंगे, तो तैंतीस सब्जेक्ट्स की उन्होंने लिस्ट भेजी है और कहा है कि साल में पंद्रह, बारह से पंद्रह घंटे जो है इनका कुछ बच्चों को सिखाया, क्योंकि देखिए बच्चों को जब एक्सपोजर होगा पता चलेगा कि हाँ ये चीज़ है। और सबसे बड़ी चीज़, मेरी बात को लोग अन्यथा न लें, लेकिन कहीं ना कहीं हाथ से काम करने को लोग थोड़ा सा गलत नज़र से देखते हैं। तो डिग्निटी ऑफ लेबर की बात कही गई है कि आप श्रम करिए और उसका महत्व समझिए। आपने भी किया होगा अपने समय में, मैंने भी किया है, श्रमदान होता था स्कूल में। श्रमदान में क्या हो रहा भाई चलो अच्छा आज ग्राउंड साफ कर लेते भाई, जो टॉफ़ी की पन्नी पड़ी उठा के, सूखे पत्ते पड़े उठा के फेंक दिया, दस मिनट में ग्राउंड साफ हो गया। अपने अपने कक्षाओं को साफ रखिए। जापान में तो आज भी होता है, आखिरी दस मिनट जापानीज स्टूडेंट्स अपनी क्लास नियमित रूप से रोज़ साफ करते हैं और कोई नहीं कहता। ये वहाँ के एक वो है कल्चर है, they do it. दस मिनट आखिर के वो इसी को टीचर और बच्चे मिलके अपना कक्षा साफ करके जाते हैं। मैं आर्मी पब्लिक स्कूल में जब पढ़ाता था तो हम लोग भी ये करते थे, एक बड़ा क्लियर सिस्टम था कि आप जो ये स्वीपर्स वगैरह आते हैं उनको मदद करने के लिए आप अपनी कुर्सी टेबल पे उल्टी करके रख दीजिए, तो उनको फिर सारा फर्नीचर हिलाना नहीं पड़ेगा, उनको क्लियर जगह मिलेगी, वो सफाई करते चले जाएंगे। हम लोग भी वहाँ दो हफ्ते में एक बार, मैं एज क्लास टीचर अपने बच्चों के साथ लगता तो हम लोग दस पंद्रह मिनट लगते थे, पूरी क्लास साफ करते थे। एंड मैंने तो ये देखा चिल्ड्रन एंजॉयड it, लोगों को बड़ा अच्छा लगता था ये करने में। तो डिग्निटी ऑफ लेबर की बात है, इसमें बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो हाथ से करके लोग देखेंगे, समझेंगे, अच्छा लगेगा उनको, तो उसको चाहें तो वोकेशनल सब्जेक्ट को आगे ले सकते हैं सेकेंडरी या सीनियर सेकेंडरी स्टेज पे। तो देखिए खाका बड़ा है और उम्मीद भी बहुत है इससे, and I only hope that this particular policy, you know, it, it proves to be a success.
तो ये थी आपके और आपके बच्चों के लिए महत्वपूर्ण जानकारी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेज पहुँच सके।